हेलो एवरीवन, मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्त shefali bagga. जीवा हेल्थ शो में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे Sexual health के बारे में। फ्रेंड्स, हमारी सोसाइटी में आज भी सेक्स को टैबू की तरह देखा जाता है और यही वजह है कि Sexual health सबसे ज़्यादा नज़रअंदाज की जाती है। कोई इसके बारे में बात ही नहीं करना चाहता, जिसकी वजह से सेक्स संबंधी समस्याएं गंभीर होती चली जाती हैं। Sexual health को Ayurveda की मदद से कैसे बेहतर बनाया जा सकता है, इस मुद्दे पे बात करने के लिए हमारे बीच मौजूद हैं एक ऐसे जाने माने डॉक्टर जो भारत ही नहीं पूरी दुनिया में Ayurveda की अहमियत, उसका रेलेवेंस और उसकी साइंटिफिक ट्रीटमेंट का प्रचार प्रसार कर रहे हैं। आपका अभियान है कि ऑथेंटिक Ayurveda, सही और साइंटिफिक Ayurveda पहुंचे घर घर, जिससे नेचुरल हेल्थ हो घर घर। जी हाँ, वो है doctor Chauhan. Welcome to the Jiva Health Show, Doctor Chauhan. Thank you for gracing the show.
Thank you जी, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
चलिए, आज हम जिस बारे में बात करने वाले हैं वो है Sexual health से जुड़ी हुई प्रॉब्लम्स। Sexual health से रिलेटेड आपका कोई भी सवाल हो, प्लीज़ कॉन्टैक्ट नाउ। आपको ऑथेंटिक आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट मिलेगा। जीवा सेहत का नंबर आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर है।
सेहत का नंबर है zero one two nine four zero four zero four zero four.
Doctor Chauhan, मुझे आपसे ये पूछना है कि सेक्स रिलेटेड प्रॉब्लम्स जिनको होती हैं वो शेयर नहीं करते हैं और शेयर करना भी चाहें उन्हें पता नहीं होता कि किससे जाके शेयर करें, तो इसमें क्या किया जाए?
जी जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। देखिए, बहुत अच्छा प्रश्न है और आपने सही कहा कि बहुत सारे लोग अपनी सेक्सुअल प्रॉब्लम्स को शेयर नहीं करते हैं। सभी दर्शकों से मेरा निवेदन है, जरा ध्यान से सुनिए। हमारे शरीर में अनेक प्रकार के सिस्टम्स हैं, जैसे आपका डाइजेस्टिव सिस्टम है, नर्वस सिस्टम है, सर्कुलेटरी सिस्टम है। ऐसे ही एक सिस्टम हमारा सेक्सुअल सिस्टम भी है, शरीर का हिस्सा है। शरीर को स्वस्थ रखने के लिए सभी सिस्टम्स का स्वस्थ रहना बहुत ज़रूरी है। ज़रा ध्यान से सुनिए। जैसे कि आपको अगर पेट में कोई प्रॉब्लम होती है, जैसे आपको कमर में कोई प्रॉब्लम होती है, जोड़ों में कोई प्रॉब्लम होती है, ऐसे ही आपको यौन संबंधित यानी कि सेक्सुअल प्रॉब्लम भी हो सकती है। जैसे आप सभी प्रॉब्लम्स दूसरी प्रॉब्लम्स के लिए डॉक्टर के पास जाते हैं, उनसे शेयर करते हैं, तो ऐसे ही सेक्सुअल प्रॉब्लम को भी शेयर करिए। नहीं तो होगा क्या, अगर आप देर करेंगे तो प्रॉब्लम बहुत बढ़ जाएगी। और Ayurveda में जो सेक्सुअल वीकनेस का जो अर्थ है वो समझ लीजिए, बड़े सरल भाषा में समझा रहा हूँ। मतलब क्या है कि आपके शरीर के अंदर शुक्र धातु कमज़ोर हो गया है। हमारे शरीर में सात धातु होते हैं, रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा और शुक्र। जब शुक्र धातु कमज़ोर हो जाता है तो उसको सेक्सुअल वीकनेस, सेक्सुअल प्रॉब्लम कहते हैं। और अच्छी खबर आपके लिए, ये सभी के लिए, कि Ayurveda के अंदर आठ ब्रांचेज में से एक branch totally dedicated to sexual problems. बहुत ज़्यादा उसमें हर चीज़ के बारे में डिस्क्रिप्शन है और बड़ा अच्छा उपाय है, बहुत अच्छी औषधियाँ हैं, डरना नहीं है, घबराना नहीं है। और जीवा में तो आपको मालूम है, आपको डॉक्टर के पास भी नहीं जाना है। हमारे यहाँ तो टेलीमेडिसिन फैसिलिटी है, वर्ल्ड का लार्जेस्ट टेलीमेडिसिन हम चलाते हैं। हर रोज़ पूरे विश्व से लगभग आठ हज़ार पेशेंट्स हमारे यहाँ कंसल्टेशन लेते हैं। तो आप भी जो है अपनी सेक्सुअल प्रॉब्लम को बिल्कुल मत छुपाइए, क्योंकि शुक्र धातु जो है वो हमारे शरीर का सबसे इम्पोर्टेंट धातु है।
ऐसी क्या गलती लोग आजकल कर रहे हैं जिससे उनकी Sexual health खराब होती है?
देखिए, ये भी बहुत अच्छा प्रश्न किया है। होता क्या है कि लोग बाग जो है वो बहुत ज़्यादा जो है इस विषय के बारे में उनको जानकारी नहीं होती। और मैं यही कहूँगा कि सबसे बड़ी जो गलती वो करते हैं कि वो अपनी सेक्सुअल प्रॉब्लम को किसी से शेयर नहीं करते, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। दूसरी, लैक ऑफ एजुकेशन। Ayurveda के अनुसार शुक्र धातु को प्रॉपर क्वांटिटी में मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। सारे धातु इंपॉर्टेंट है, लेकिन शुक्र धातु सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन आजकल क्या है, इंटरनेट या अन्य कई माध्यमों से बहुत सारी उत्तेजक, बहुत सारा उत्तेजक कंटेंट ईजीली अवेलेबल है। ख़ास तौर से जो यंग एज के जो लोग हैं उनसे मेरा ये कहना है कि ये जो कंटेंट है, जब आप इसमें इंडल्ज होते हैं, इसको देखते हैं, और ख़ास तौर से अगर आप मानसिक लेवल पर, इवन मेंटल लेवल पर, फिज़िकली आप कुछ नहीं कर रहे हैं, केवल मन में अगर चिंतन कर रहे हैं, कामुक चीज़ों का विषय, विषयों का चिंतन कर रहे हैं, ये हमारे यहाँ लिखा हुआ है बड़ा स्पष्ट कि उससे आपका शुक्र धातु कमज़ोर हो जाएगा। ज़रा ध्यान रखना है इस चीज़ का। इसके अलावा जितने भी उत्तेजक नशीले पदार्थ हैं, चाहे वो स्मोकिंग है, टबैको है, अल्कोहल है, ये डायरेक्टली हमारे शुक्र धातु को कमज़ोर करते हैं। Ayurveda के अनुसार आपकी जो एसोसिएशन है, ये भी लिखा हुआ है, अगर आपके एसोसिएशन, आपकी जो संगत है, उसमें इसी तरह की बातें ज़्यादा होती हैं तो डेफिनेटली फिर उससे भी फ़र्क पड़ेगा। तो try to you know engage yourself in something positive. Music बजाइए, गाना सुनिए, और स्ट्रेस फ्री टैबलेट तो ज़रूर लेनी है, and associate with good people.
अगर आप किसी सेक्स संबंधी समस्या से पीड़ित हैं तो लीजिए डॉक्टर की personalise advice and treatment. Personalise Ayurveda ही है सही Ayurveda. कॉल ऑन सेहत का नंबर जो आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर अभी आपको दिखाई दे रहा है।
सेहत का नंबर है zero one two nine four zero four zero four zero four.